दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है अगर हमारे प्रधानमंत्री की अचानक डेथ हो जाए तो क्या होगा? क्या हमारे देश में इमरजेंसी लग जाएगी, या फिर प्रेसिडेंट तुरंत उस पद पर किसी और को अपॉइंट करेंगे, या फिर नए इलेक्शन कराए जाएंगे? कैसे चलेगा हमारे देश का एडमिनिस्ट्रेशन? कौन Council of ministers को हेड करेगा? नमस्कार, मैं हूं शुभम और स्वागत करता हूं आप सभी का The_swot_Stuff पर। तो दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि PRIME MINISTER हमारे पॉलिटिकल सिस्टम का बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है और उससे जुड़ी होती हैं बहुत सारी जिम्मेदारियां। तो आज हम बात करेंगे इसी टॉपिक के बारे में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करते हैं इनके appointment के बारे में। तो जब लोकसभा का इलेक्शन होता है, सारे एमपीज इलेक्ट होकर लोकसभा पहुंचते हैं, उसमें से कौन PRIME MINISTER बनेगा, कौन मिनिस्टर बनेगा, इसका डिसीजन कैसे लिया जाता है और कौन लेता है, क्या प्रोसीजर है इसका। बट कॉन्स्टिट्यूशन में इसके बारे में कोई स्पेसिफिक प्रोसीजर नहीं मेंशन्ड है, बट आर्टिकल जो 75 है, it talks about PM shall be appointed by the president. हालांकि एक पार्लियामेंट्री कन्वेंशन के तहत ये कहा गया है कि president has to appoint the leader of the majority party या फिर मेजॉरिटी कोलिशन एज PM. इसमें ऐसा नहीं होता है कि प्रेसिडेंट जिसको चाहे अपने डिस्क्रिप्शन पे किसी को भी अपॉइंट कर दे PRIME MINISTER या फिर, अ, मिनिस्टर। Indian political system में जो हमारा PM होता है वो या तो राज्यसभा का मेंबर हो सकता है या फिर लोकसभा का मेंबर हो सकता है। राज्यसभा के केस में जैसे हमारे मनमोहन सिंह जी थे, वो राज्यसभा के मेंबर थे। जैसे लोकसभा के केस में जैसे हमारे NarendraModi जी हैं, वो हमारे लोकसभा के मेंबर हैं। उसके बाद अदर जो मिनिस्टर्स हैं, they are appointed by the president itself, और किसकी एडवाइस पे? PM की एडवाइस पे। और अगर स्टेट की बात करें तो सिमिलर सिस्टम जो है आर्टिकल 174 के अंडर जो है वो सीएम के appointment और उससे उसके Council of ministers के appointment के लिए मेंशन्ड है। तो अगर टर्म की बात करें तो PM का जो टर्म है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं फिक्स्ड है। He holds his office during the pleasure of the president. जबकि इसका मतलब ये नहीं होता है कि प्रेसिडेंट जब भी चाहे उसको डिसमिस कर दे। प्रेसिडेंट तब तक उसे डिसमिस नहीं कर सकता है जब तक उसके पास मेजॉरिटी पार्टी का सपोर्ट है। अगर अदर मिनिस्टर्स की बात करें तो other ministers also hold their office during the pleasure of the president, but president other ministers को निकाल सकता है on the advice of PM. तो अब बात करते हैं अगर हमारे PRIME MINISTER की डेथ हो जाए या उनको किसी कारणवश रिज़ाइन करना पड़े तो उस कंडीशन में क्या होगा। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे जो Council of ministers होते हैं उनका हेड कौन होता है? PM हेड करता है उनको, और इसी वजह से they can not work without its head. जो हमारा PM होता है उसके बिना जो है हमारे Council of ministers हेड नहीं कर सकते। It means the resignation और death of PM automatically dissolve the Council of ministers, वो अपने आप ही डिसॉल्व हो जाएंगे।
The resignation or death of any other minister on the other hand merely creates a vacancy. अगर किसी एक इंडिविजुअल मिनिस्टर की डेथ होती है या फिर उसको रिज़ाइन करना पड़ता है, उस केस में सिर्फ एक वैकेंसी क्रिएट होती है। तो उस केस में PM चाहे तो उस वैकेंसी को फुल कराए या फिर ना कराए, ये उसका खुद का डिस्क्रिशन है। However dissolution of Lok Sabha does not take place in both these conditions. इसमें लोकसभा डिसॉल्व नहीं करती है। New PM will be appointed by the president from the existing house. जो हमारा एग्जिस्टिंग हाउस होगा उसी में से जो है वो हमारा नया PM चुना जाएगा। Another leader of the majority party और कोलिशन। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, जब हमारे इंदिरा गांधी जी की डेथ हुई थी 1984 में, तो जब रूलिंग कांग्रेस पार्टी थी उसने अपना नया लीडर सेलेक्ट किया था किसको, राजीव गांधी जी को, और उन्हीं को बाद में प्रेसिडेंट ने as a prime minister of India appoint कर दिया था। तो अब एक और कंडीशन के बारे में बात करते हैं, जब हम हमारे जो लोकसभा है उसका पाँच साल का कार्यकाल ख़त्म हो जाता है। एक तो ये कंडीशन होती है कि पाँच साल होते ही वो अपने आप डिसॉल्व हो जाती है। दूसरा ये होता है कि प्रेसिडेंट जो है वो अर्ली इलेक्शंस करा सकता है, अर्ली जो है वो लोकसभा को डिसॉल्व कर सकता है, but on the advice of PM. जो dissolution of LOK SABHA का फाइव ईयर का टर्म है वो हमारे आर्टिकल 83 क्लॉज 2 में मेंशन्ड है। However, President may ask the Council of Ministers headed by the PM to remain in office till the new Lok Sabha gets elected. जैसे क्या हुआ था कि जब 2004 में अटल बिहारी वाजपेयी जी ने लोकसभा को भंग करने के लिए आठ महीने पहले ही बोल दिया था, तो उस केस में जो हमारे अब्दुल कलाम जी थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने बोला अटल बिहारी वाजपेयी जी को कि आप अभी अपने Council of ministers को डिसॉल्व मत करिए और जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो चलाइए। और इसी टाइप की गवर्नमेंट को बोलते हैं केयर टेकर गवर्नमेंट। मतलब नया इलेक्शन होने वाला है, जब तक नया इलेक्शन नहीं होता है उसके पहले तक वो as a caretaker government काम करते हैं।
Thanks for watching my video guys. I will come up with more educational videos every week. Do subscribe to my channel if you like this video. Thank you.